Welcome to Enlivening India Today we discuss vocabulary of the day दोस्तो आज हम देखेंगे vocabulary क्या vocabulary के कुछ शब्द हमारा पहला शब्द है infallibly दोस्तो infallibly का मतलब error free याने जिसमें कोई भी error ना हो faultless, unfailing, flawless, impeccable, perfect, जो बिलकुल perfectly कोई काम करें जिसमें एक भी गलतिया ना हो precise और accurate ये कुछ synonyms हैं infallibly के दोस्तो आंटोनिम हो जाएंगे flawed, faulty या guilty flawed means गलतियों से भरा हुआ हो या faulty हो कुछ गलत हो तो उसे हम बोलेंगे faulty, guilty या flawed दोस्तो infallibly का मतलब होता है perfect होना, accurate होना जिसमें एक भी गलति ना हो हमारा next word है conjuration conjuration का मतलब होता है illusion, किसी भी प्रकार का वहम होना synonyms इसके हो जाएंगे conjuring, summoning, conjuring evocutions ये सारे इसके synonyms हो जाएंगे किसी भी प्रकार का भ्रहम होना इस conjuration antonym दोस्तो इसका opposite हो जाएगा fact या unattractiveness fact means जो fact basis पे जिये मतलब जिसको सही चीज पता हो practically दोस्तो आप ये pictures में देख सकते हैं ऐसा आपको देख के लगेगा एक ये old lady है ये old man है लेकिन आप ये picture देखके इसमें समझ जाएंगे कि ये काफी कुछ reveal कर रही है यहाँ पे एक young lady और young man है और यहाँ पे इसके कान में आप देख सकते हैं कि ये लड़की बाहर आ रही है तो ये काफी इसमें बहुत सारी pictures चुपी हुई है ये एक प्रकार की illusion create करने वाली picture है means ये conjuring pic है दोस्तो हमारा next word है ordeal ordeal का मतलब होता है trial, tribulation, test या nightmare या किसी भी प्रकार का trauma होना किसी भी चीज से डर जाना ordeal दोस्तो इसका just opposite word होता है enjoyment, fun, entertainment, amusement, diversion, recreation, or leisure दोस्तो ये है meaning ordeal का next word है हमारा legitimate दोस्तो legitimate का मतलब होता है rightful, lawful, genuine, authentic किसी भी चीज को सही ढंग से करना lawfully करना, genuine तरीके से करना authorized or correct तरीके से करना is legitimate दोस्तो इसके antonym सो जाएंगे illegal, मतलब कोई भी काम गयर कानूनी तरीके से किया हुआ है that is illegitimate illegal, prohibited, lawless या crime, criminal दोस्तो legitimate का मतलब होता है morally correct दोस्तो हमारा next word है skepticism skepticism का मतलब होता है disbelief, cynicism मतलब doubtful होना suspicion होना, किसी भी चीज के बारे में शक करना या शंका रखना अपने मन में इसको हम skepticism बोलेंगे antonym, दोस्तो इसके हो जाएंगे certainty, किसी भी चीज के बारे में sure होना, doubtful condition नहीं रहेगी sure हो जाएगी, certainty, conviction confidence, trust दोस्तो skepticism का मतलब होता है doubtfulness या किसी भी चीज के बारे में शंका होना कि कोई हमारी उम्मीदों पे खरा उतरेगा या नहीं तो वो एक skepticism है हमारा next word है felicitation कोई किसी को admire करे, applause करे courtesy करे या adulation करे तो इसको हम felicitation बोलेंगे, इसके antonyms होते हैं blame, किसी को blame करना, curse करना, criticize करना एक प्रकार से ये felicitation के antonyms हो जाएंगे, दोस्तो आप ये देख सकते हैं, ये किसी performance पे लोग performer को felicitate कर रहे हैं, दोस्तो हमारा next word है monotheism, दोस्तो mono का मतलब होता है single और theism is related to God, तो दोस्तो जो व्यक्ति एक भगवान को माने, तो he is a monotheist, और दोस्तो इसके antonyms हो जाएंगे polythism, यानि जो बहुत सारे धर्म पे, बहुत सारे भगवान पे विश्वास करता है polythism, for example, Hindu, जो Hinduism को follow करते हैं, वो बहुत सारे भगवान को follow करते हैं, मतलब वो polythism हैं, लेकिन Islam में one God को for example follow करते हैं, तो they are monotheism, जैसे बुद्धिजम, इसलाम, मतलब जो ये particular एक भगवान को मानते हैं, इनको हम monotheism बोलेंगे, तो belief in one God, एक भगवान पे विश्वास करना, अनसेसलेबल, दोस्तो अनसेसलेबल का मतलब होता है, impregnable, invulnerable, unconquerable, inviable, invincible, जिसको हराया ना जा सके, इसके antonyms हो जाएंगे, vulnerable या defenseless, जिसको easily हरा दिया जाए, तो दोस्तों, ये आप Alexander the Great की picture देख रहे हैं, ये एक ऐसा राजा था ग्रीक का, जो किसी से भी हरा नहीं, ये unconquerable या unassassable label था, encroach, दोस्तों encroach का मतलब होता है, किसी भी जगह पे illegal तरीके से कबजा करना, intrude, trespass या impinge करना, इसके antonyms हो जाएंगे दोस्तों, give, ignore, keep off, मतलब वापस कर देना, मतलब अपनी सीमा से, for example, कई लोग अपना घर roads में बढ़ा के बना देते हैं, encroachments में आ जाता है, वो road, फिर दोस्तों, आप ये देख रहे हैं, कि ये encroach किया ही हुई जगह को, ऐसे सरकारी गाड़ी तोड़ के खाली कर आ रही है, कि road से अलग हो, next हमारा word है, diabolic, diabolic का मतलब होता है, satanic या evil, demonic या hellish, दोस्तों, बहुत ही जादा evil या demonic किसम का व्यक्ती, और चीज एकदम demonic हो, ऐसे व्यक्ती को हम diabolic बोलेंगे, दोस्तों, इसके antonym हो जाते हैं, kind of good, आप ये देख सकते हैं, this is a diabolic kind of person, thank you for watching this video, I hope you like this video, if you like this video, please do like, share and subscribe among your friends, thank you for watching,